So hey guys, welcome back to another video of this channel. और आज हमारा Reflection of Light जो कि फिजिक्स का चैप्टर फोर्थ है उसके सेवन्थ पार्ट है। तो इस चैप्टर में अभी जो हम पढ़ रहे थे वो था centre of curvature, radius of curvature, यानी कुछ टॉपिक्स हम पढ़ रहे थे जो कि हमें अभी आगे काम आएंगे when we will discuss the image formation by spherical mirrors. हमने कल centre of curvature, radius of curvature, pole, principal axis ये सब डिस्कशन किया था। और आज पहले हम उनके डायग्राम से एक बार इन्हें समझ लेते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे with principal focus and focal length. चलिए फिर डायरेक्टली यहीं से स्टार्ट करते हैं। हमें पहले ये दिखाना है कि कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि हमने पढ़ा था जैसे सेंटर ऑफ कर्वेचर कि वो स्फेरिकल मिरर जिसका सेंटर किसी हॉलो स्फेयर ऑफ ग्लास का पार्ट है जिसमें से मिरर बनता है, ठीक है। तो हमें वो भी आज इससे डायग्राम से पता चल जाएगा। तो पहले हम कॉन्केव मिरर के बारे में बात करते हैं। कॉन्केव मिरर, तो कॉन्केव मिरर पता है आपको कैसे बनता है? ऐसा एक हमारा, बल्कि थोड़ा और अच्छा होना चाहिए, हाँ ऐसे। अब हमारा यहाँ पे हमने पॉलिश सरफेस कर रखा है because it's a concave mirror, जो रिफ्लेक्टिंग है वो इनसाइड होगा। यहाँ से हमारी बीच से जाती है एक line that is principal axis, ये भी पता है आपको। अब इस प्रिंसिपल एक्सिस पे हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर लाई करता है। पर अगर हमने ये कॉन्केव मिरर बनाया है तो हमें ये भी शो करना है कि कॉन्केव मिरर कैसे हम कंसिडर करते हैं एक पार्ट किसी हॉलो स्फेयर ऑफ ग्लास का। तो ये से हमारा कॉन्केव मिरर का एक पार्ट है, पूरे पूरे ग्लास का स्फेयर का, ये पूरा ऐसे फॉर्म होता है, ठीक है। ऐसे पूरा स्फेयर बन जाता है और इसमें से जो ये पार्ट है, ये वाला, ये होता है हमारा कॉन्केव मिरर। तभी हम कहते हैं कि जैसे अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर की बात कर रहे हैं तो किसी भी स्फेरिकल मिरर की रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी radius of that hollow sphere, ये पूरा स्फेयर है जिसका मिरर एक पार्ट है, ठीक है। ये होता है हमारा convex mirror, sorry concave mirror, जिसका एक पूरा स्फेयर एक पार्ट होता है, ठीक है। इसे अगर हम और अच्छे से डिनोट कर दें तो ऐसे बीच में से मैं इसलिए हटा रहा हूँ क्योंकि ये पूरा डायग्राम नहीं है, मतलब डायग्राम वैसे तो स्फेयर ही पूरा है, लेकिन हमें बस इस कॉन्केव मिरर के बारे में पढ़ना है। अब इस एक्सिस पे, प्रिंसिपल एक्सिस पे हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर लाई करता है। अगर हम सेंटर ऑफ कर्वेचर की बात करें, वो क्या होता है? Centre of that hollow sphere, इस पूरे स्फेयर का सेंटर, इसका सेंटर कहाँ होगा? यहाँ। तो ये हो गया हमारा सी, यानी centre of curvature. This point, ये पॉइंट क्या होता है? That is P, यानी कि पोल।
ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये हमारी क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। ये तो आपका है hollow sphere of glass, this is concave mirror. और नेक्स्ट चीज़ है हमारी ये, बस आप यहाँ पे लिख दीजिए एम, यहाँ पे एम डैश या फिर एन, मतलब आप कोई भी अपनी तरफ से एक्स वाई भी नाम दे सकते हैं, बस आपको ये जिससे पता चल जाए कि ये आपका कॉन्केव मिरर का पूरा अपर्चर है जिसका एक पूरा रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी, radius of that hollow sphere of which mirror forms a part. तो रेडियस उसकी कौन सी है, ये वाली, ये रेडियस हुई, थोड़े और एक्सटेंड होगी ये, मतलब ये एक्चुअली सेंटर तक आएगी, ठीक है। तो ये हो गई हमारी सेंटर से लेके पोल तक रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब ये होता है हमारा एक पूरा डायग्राम जिसमें हमने कल जो भी टॉपिक्स पढ़े उसे मैंने डिनोट कर दिया, principal axis, centre of curvature, radius of curvature और पोल। अब नेक्स्ट चीज़ हमें पढ़नी है यही सेम कॉन्वेक्स मिरर के बारे में। तो पहले कॉन्वेक्स मिरर बना देते हैं। इसमें जो आउटवर्ड्स आपका बल्जिंग आउट है उस सरफेस पे रिफ्लेक्शन अकर होता है। पहले नाम दे दे एम और एम डैश। अगर हम इसका पूरा स्फेयर बनाएँ तो वो ऐसे कुछ बनेगा, ये बल्कि थोड़ा और अच्छा बनना चाहिए। हाँ, यहाँ पे अब हमारी प्रिंसिपल एक्सिस जाएगी, ठीक है, इसे और स्ट्रेट बना लें। ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस हो गई। ये हमारा क्या है, कॉन्वेक्स मिरर।
ये हो गया हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये हो गई हमारी रेडियस ऑफ कर्वेचर। रेडियस नहीं बोलेंगे इसे, रेडियस ऑफ कर्वेचर ही बोलेंगे। नेक्स्ट हमारा पोल, पोल तो वहीं रहेगा, ठीक है, और ये हमारा हॉलो स्फीयर ऑफ ग्लास, ठीक है। तो ये सारे हमारा एक दो डायग्राम हमने पढ़ लिए ऑफ कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, तो इन्हें चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लें। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमें पढ़नी है that is principal focus and focal length of a concave mirror. पहले फर्स्टली हम पढ़ रहे हैं कॉन्केव मिरर के लिए। प्रिंसिपल फोकस कॉन्केव मिरर का वो पॉइंट होता है प्रिंसिपल एक्सिस पे जिसपे जो भी लाइट रेज आपकी पैरेलल आ रही है उससे और प्रिंसिपल एक्सिस के पास है, वो कॉन्केव मिरर पे पड़ने के बाद जब रिफ्लेक्ट होंगी वो उस पॉइंट पे कन्वर्ज होंगी। क्या कहा? आपका कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर पे जो भी पैरेलल बीम ऑफ लाइट आ रही हैं और प्रिंसिपल एक्सिस के क्लोज है, वो इस पे रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट पे जो प्रिंसिपल एक्सिस पे लाया करता है उस पे कन्वर्ज होंगी, ठीक है। और ये जो पॉइंट होता है that is principal focus. अब इसे हम कैसे डिनोट करेंगे? ये आपका कॉन्केव मिरर है एक, ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस जा रही है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के क्लोज कुछ पैरेलल बीम ऑफ लाइट है, ये इस पे रिफ्लेक्ट होने के बाद ऐसे जाएँगी और जिस पॉइंट पे सब कन्वर्ज होंगी ये भी इसी पॉइंट पे आएगी, इसे हम कहेंगे प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। ये होता है प्रिंसिपल फोकस। अब फोकल लेंथ क्या होती है? सिंपल सी बात है, ये हमारा पोल है, जो डिस्टेंस होता है हमारे फोकस और पोल के बीच का उसे हम कहते हैं फोकल लेंथ, ठीक है। Distance between focus and pole is called its focal length, ठीक है। इतना आपको क्लियर होगा। अगर हम कॉन्केव मिरर की बात करें तो it has a real focus, और जो फोकस होता है कॉन्केव मिरर का it is in front of the mirror.
ठीक है, ये है कॉन्केव मिरर के फोकस की प्रॉपर्टीज़। अगर हम बात करें सन की, अगर हमें इमेज बनानी है तो हम वो भी बना सकते हैं using concave mirror at its focus. कल जो मैं बात करनी होगी that will be principal focus and focal length of a convex mirror. पर उससे पहले बस एक बात बता दूं कि हमें एक रिलेशन पढ़ना होता है बिटवीन रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ के बीच में, that is F is equals to R by two. कल इसे भी अच्छे से पढ़ेंगे। इसके बेस पे न्यूमेरिकल्स आपको बहुत सारे सॉल्व करने के लिए आते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे बोर्ड परस्पेक्टिव से भी। जैसे आपको दे दिया रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ निकालनी है, फोकल लेंथ दी हुई है और रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है। तो अब ये सब डिटेल में हम कल पढ़ेंगे। सो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन हो so please comment down below. Subscribe the channel, stay tuned for later updates. Thank you.